Hello everyone, good morning, this is Anil K. Sharma और आज हम Unix या Linux में MKDIR कमांड का practical demo देखेंगे बट उससे पहले आएए समझते हैं कि MKDIR कमांड का क्या use है तो MKDIR कमांड stands for make directory और folder तो MKDIR कमांड का मतलब है make directory command और Unix या फिल Linux में directory को folder भी बोलते हैं तो this command allows users to create or make new directories तो MKDIR कमांड क्या करता है users को allow करता है कि Unix या Linux में कोई भी नई directory वो create कर सकते हैं तो इसके लिए simply क्या करना है Unix या Linux operating system पर जा करके open terminal से login करना है तो open terminal से login कैसे करेंगे यह अभी देखेंगे थोड़ी दिर के बाद तो open terminal से login करना है और open terminal से login करने के बाद by default हम किसी ना किसी directory में आ जाते हैं तो किस directory में है उस current directory को चेक करने के लिए हमारे पास एक command है pwd command present working directory command तो pwd command को execute करके हम यह चेक कर लेंगे कि हम currently किस directory में है और फिर इसके बाद ls command को execute करेंगे ls command को execute करके यह चेक करेंगे कि हमारे operating system में कुन-कुन सी files है और कुन-कुन सी directory है ताकि जब हम directory create करें तो same नाम की directory का नाम वहाँ पर नहीं दे सकते हैं फिर इसके बाद अब हमें कोई directory create करनी है तो हम type करेंगे mkdir और इसके बाद directory का नाम देना है कुन सी directory आप create करना चाहते हो तो मैंने यहाँ पर dir1 यह मैंने directory का नाम दिया है एंटर प्रेस करेंगे तो एक डारेक्टरी DIR1 नाम से हमारी बन जाएगी अब मैं चाहता हूं कि DIR1 नाम की जो डारेक्टरी बनी है उसके अंदर सब DIR1 नाम की एक डारेक्टरी और क्रियेट हो जाए तो हम टाइप करेंगे MKEDIR फिर DIR1 बैक्सलैस सब DIR1 और एंटर प्रेस करेंगे तो DIR1 नाम की डारेक्टरी में सब DIR1 नाम की एक दूसरी डारेक्टरी क्रियेट हो जाएगी अब मैं चाहता हूं कि इस सब DIR1 नाम के डारेक्टरी में भी एक sub-sub-dir1 नाम की directory create हो जाए तो इसके लिए again मैं क्या करूँगा mkdir command को type करूँगा dir1 backslash sub-dir1 backslash और यहाँ पे मुझे एक directory का नाम देना है तो मैंने दिया है sub-sub-dir1 और enter प्रेस करने के बाद sub-sub-dir1 नाम की directory sub-dir1 बाली directory में जाकर के create हो जाएगी और इसके बाद फिर ls command को execute करके हम check कर लेंगे कि हमारी directory बनी है या नहीं बनी है अब इसका practical demo करके देखते हैं तो यह हमारा Linux का operating system है तो यहाँ पे मैंने अभी login नहीं किया है तो open terminal से सबसे पहले login करेंगे तो open terminal से login करने के लिए right click करेंगे तो यह मैंने right click कर दिया और यहाँ पे option है open terminal इस पे click करेंगे तो यह मैंने इस पे click कर दिया तो यह मैंने अब अपने Linux operating system पे मैंने login कर लिया है और अब इस पे जो है चेक करेंगे कि by default हम किस directory में है तो हमारे पास एक command है pwd command तो यह command बताएगा कि अभी currently हम किस directory में है बट इससे पहले इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं तो control shift plus plus और उपर से इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और इसको ले जाकर के यहाँ पे set कर देते हैं अब pwd command को type करके हम चेक करेंगे कि currently हम किस directory में है तो यह मैंने enter प्रेस कर दिया तो currently हम anil नाम के directory में है अब यहाँ से ls command को execute करके चेक करेंगे कि हमारे operating system में कौन-कौन सी files और directories है तो enter तो यह सारी files है और यहाँ पे हमें जो एक directory बनानी है वो बनानी है dir1 तो dir1 नाम की कोई भी directory नहीं है इसलिए इस नाम से directory अब create हो जाएगी तो इस नाम से directory create करने के लिए हम क्या करेंगे type करेंगे mkdir और directory का नाम देंगे dir1 और enter प्रेस करेंगे यह dir1 नाम के directory create हो गई है अब dir1 नाम के directory के अंदर भी हमें एक directory create करना है तो mkdir और dir1 यह already create है backslash के साथ हम एक directory का नाम देंगे subdir1 enter अब dir1 के अंदर subdir1 नाम के directory बन गई है अब मैं इस subdir1 के अंदर भी एक directory create करना चाहता हूँ तो mkdirdir1 backslash subdir1 backslash और यहाँ पे आप मुझे एक directory का नाम देना है तो subdir1 यह मैंने नाम दिया आप कोई भी नाम दे सकते हो यहाँ पे और enter प्रेस करेंगे तो यह directory हमारी बन गई हमने तीन directory बनाई है एक तो dir1 नाम के डारेक्टरी बनाई है इसके बाद dir1 के अंदर एक subdir1 नाम के दूसरी डारेक्टरी बनाई है और subdir1 के अंदर sub-subdir1 नाम के एक तिसरी डारेक्टरी बनाई है अब ls command को execute करके हम चेक करेंगे कि हमारी डारेक्टरी बनी है या नहीं बनी है यह मैंने ls command को type करके यह मैंने enter प्रेस कर दिया तो यहाँ पे blue color में जो है dir1 इस नाम के directory हमारी create हो गई है बट अब जो है हमें check करना है कि dir1 नाम के directory के अंदर जो हमने एक directory बनाई थी subdir1 और subdir1 dir1 नाम के अंदर जो हमने directory बनाई थी sub-subdir1 उसको कैसे check करेंगे तो उसके लिए हम एक बार slide पे चलते हैं बट इससे पहले इसको clear कर लेते हैं यह मैंने clear कर दिया अब अपनी slide पे चलते हैं तो यहाँ पे जो है ls command को जब हम execute करते हैं तो जो directory हमने पहली बार बनाई थी उस directory का नाम show करता है बस बट उस directory की अंदर जो हमने directory बनाई है उस directory को हमें check करना है कि वो directory बनी है या नहीं बनी है तो इसके लिए हमारे पास एक command है cd command उसको type करेंगे cd space और dir1 यह जो directory हमने बनाई थी इस directory के अंदर जाएंगे इस directory के अंदर जा करके cd space dir1 करेंगे तो dir1 नाम के directory के अंदर घुज जाएंगे और यहां से फिर ls command को execute करेंगे तो बताएगा कि dir1 नाम की directory के अंदर कोई directory बनी है या नहीं बनी है इसके बाद dir1 नाम की directory में हमने एक subdir1 नाम की directory बनाई थी तो उसमें जा करके अगर हमें चेक करना है तो again cd space subdir1 टाइप करके enter प्रेस करेंगे और फिर ls command को टाइप करके execute करेंगे तो यह बताएगा subdir1 के अंदर कोई directory बनी है या नहीं बनी है इसके अंदर subdir1 के अंदर हमने बनाई थी sub-subdir1 तो cd करके sub-subdir1 इस directory के अंदर गुज जाएंगे और ls command execute करेंगे तो यह बताएगा कि sub-subdir1 के अंदर कोई directory बनी है या नहीं बनी है और इसके बाद इन तीनों directory से बारी बारी से बाहर निकलने के लिए cd dot dot cd space dot dot करेंगे तो sub-subdir1 से बाहर निकल जाएंगे ls command से एक बार चेक कर लेंगे कि हम बाहर निकले हैं या निकले हैं फिर cd space dot dot करके sub-dir1 से बाहर निकल जाएंगे ls command से फिर चेक कर लेंगे फिर cd space dot dot करके फिर हम dir1 नाम के डारेक्टरी से भी बाहर आ जाएंगे और ls command को यूज़ करके हम चेक कर लेंगे तो चलिए इसका पर प्रैक्टिकल डेमो करके देखते हैं तो यहां पर ls command एक बार और एक्जिक्यूट कर लेते हैं तो यहां पर dir1 नाम के डारेक्टरी हमारी बनी हुई है तो अब इसमें cd space dir1 इसके अंदर जाएंगे यह चले गए यहां से ls command एक्जिक्यूट करेंगे तो यह बताएगा कि dir1 डारेक्टरी के अंदर डारेक्टरी बनी है या नहीं बनी है तो यह बता रहा है कि sub dir1 नाम के डारेक्टरी बनी है अब इसकी अंदर भी जाकर चेक करना है तो cd sub dir1 और enter प्रेस करेंगे और यहां से ls command execute करेंगे तो यह बताएगा sub sub dir1 नाम के directory इसके अंदर बनी है अब इसके अंदर भी चेक करना है तो cd space sub dir1 enter करेंगे और ls command execute करेंगे तो कोई भी result नहीं आया that means कि sub sub dir1 के अंदर कोई भी directory नहीं है तो इस तरीके से इसमें हमने देखा कि हम directory के अंदर कुण सी directory बनी है फिर उस directory के अंदर कुण सी directory बनी है वो हम cd command को यूज़ करके चेक कर सकते हैं अब step 22 step जो है हमें sub sub dir1 से बाहर आना है फिर sub dir1 से बाहर आना है फिर dir1 से बाहर आ करके अपने home directory में आना है यानि कि अनिलाम के home directory में आना है जब मैंने open terminal से login किया था उस directory में आना है तो sub sub dir1 से बाहर आने के लिए type करेंगे cd space dot dot और enter प्रेस करेंगे अब किसमें अब sub dir1 में तेक बाच चेक कर लेते हैं sub sub dir1 से बाहर निकल गए अब sub dir1 में है इससे बाहर निकलने के लिए dot dot बाहर फिर इससे बाहर निकलने के लिए space dot dot बाहर अब हम home directory में आगे अब pwd command को execute करके देखते हैं तो हम अभी कहाँ पे अनिलाम के home directory में है तो इसको clear कर लेते हैं यह मैंने clear कर दिया तो यह था कि directory के अंदर जो directory बनी है उसको हम check कैसे करेंगे अब जो है अभी हमने क्या देखा है अभी हमने यह देखा है कि directory के अंदर directory बनानी है और फिल उस directory के अंदर directory बनानी है तो mkdir command को तीन वार execute करना पड़ता है यानि कि पहले dir1 बनाएंगे mkdir command से फिर mkdir command से dir1 के अंदर फिर directory का नाम देख करके फिर directory बनाएंगे फिर mkdir command को यूज करके dir1 के अंदर subdir1 और फिर sub-subdir1 नाम के directory बनाएंगे तो तीन बार mkdir command को execute करना पड़ता है यहाँ पर हमार पास एक option है कि mkdir command के साथ hyphen p option को यूज करके हम जो है एक साथ directory की अंदर directory create कर सकते हैं तो इसके लिए कैसे type करेंगे command को सबसे पहले type करेंगे mkdir इसके बाद space hyphen p और इसके बाद एक directory का नाम देंगे तो यहाँ पर मैंने साथ dir2 नाम की डारेक्टरी बन जाएगी उसके अंदर सब dir2 नाम की डारेक्टरी बन जाएगी और फिर उसके अंदर सब सब dir2 नाम की एक डारेक्टरी बन जाएगी और ls कमांड को एक्जिक्यूट करके हम चेक कर लेंगे कि हमारी डारेक्टरी बनी है या नहीं बनी है तो आईए इसका भी प्रेक्टिकल डेमो करके देखते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर हम टाइप करेंगे mkdir और यहां पर हमारे पास एक ओप्शन है हाइफन पी और एक डारेक्टरी का नाम देंगे यहां पर dir2 backslash फिर sub dir2 एक ओर डारेक्टरी का नाम दे दिया मैंने फिर इसके अंदर एक ओर डारेक्टरी का नाम देंगे sub sub dir2 और enter प्रेस करेंगे अब एक बार में ही जो है यह डारेक्टरी क्रियेट हो गई है ls command execute करेंगे तो यहां पर dir2 blue color में जो है यह already बन गई है अब dir2 के अंदर चेक करना है तो cd space dir2 enter करेंगे ls command चलाएंगे फिर cd sub dir2 enter करेंगे ls command चलाएंगे फिर cd sub dir2 enter करेंगे ls command चलाएंगे इसके अंदर कोई भी फाईल नहीं बनी है कोई भी directory नहीं बनी है अब इससे बाहर आ जाएंगे इससे भी बाहर आ जाएंगे और इससे भी बाहर आ जाएंगे और pwd command को execute करेंगे तो हम अपने home directory में बापस आगए तो इस तरीके से hyphen p option को mkdir command से जो है mkdir command के साथ यूज़ करके एक साथ ही हम directory के अंदर directory directory के अंदर directory भी create कर सकते हैं अब हम check करेंगे कि जो dir1 जो पहली directory बनाई थी और dir2 जो दूसरी directory बनाई थी तो manually इसको check करेंगे कि हमारे अनिल लाम के home directory में ये बनी है या नहीं बनी है तो इसके लिए इस terminal से बाहर आजाते हैं तो exit करेंगे तो ये बाहर आगे अब यहाँ पे अनिल लाम का home directory ये रहा हमारे पास इस पे click करेंगे और click करने के बाद इसको बड़ा करेंगे और इसमें हमने एक directory बनाई थी dir1 ठीक है तो यहाँ पे dir1 यहाँ पे इसकी अंदर हम हमने एक directory बनाई थी sub-dir1 इस पे double click करेंगे तो यहाँ पे sub-dir1 यहाँ पे बनी हुई है फिर इसके उपर double click करेंगे तो इसके उपर double click करेंगे तो इसके अंदर हमने बनाई थी जो है sub-dir1 के अंदर जो है हमने बनाई थी sub-sub-dir1 और इसके बाद इसके अंदर हमने कुछ भी नहीं बनाई थी तो यहाँ पे इसमें कुछ भी नहीं है तो इस तरीके से हम manually भी अपने अनिल लाम के home directing यानिकि pwd command को execute करके हम चेक कर लेंगे कि currently हम किस directory में है ठीके और इसके बाद जो है फिर उस folder को देखेंगे किस नाम से हमने folder बनाए था और उस folder के उपर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि उसके अंदर folder बनी है या नहीं है अब again अगर हमें check करना है कि dir2 नाम की जो हमने directory बनाई थी तो वो बनी है या नहीं बनी है तो वही अनिल home में जाएंगे double click करेंगे और इसको यहां से बड़ा कर लेंगे और यहां पर dir2 यह जो directory हमने बनाई थी mkdir space-p करके जो हमने बनाई थी वो यह वाली है इस पर double click करेंगे और double click करने के बाद यहां पर हमार पास sub-dir2 और इसकी अंदर sub-sub-dir2 और इसकी अंदर कुछ भी नहीं था तो इसकी अंदर कुछ भी नहीं दिखाएगा यहां पर इस तरीके से हम जो है manually भी check कर सकते हैं इन सब को हटा देते हैं यहां से तो इस तरीके से manually भी check हम कर सकते हैं तो यह था mkdir command के बारे में thank you, thanks for watching